नमस्कार दोस्तों, मैं कुंदन शर्मा आप लोग सामने फिर से हाजिर हूँ एक नए बिजनेस अपॉर्चुनिटी के साथ में। तो फ्रेंड्स, आज जो है मैं आपको Goat Farming Business के बारे में बताने वाला हूँ। तो वीडियो में अंत तक बने रहेगा क्योंकि मैं इस वीडियो में सारे चीज़ कवर करने वाला हूँ कि Goat Farming जो है आप कितने पैसे से स्टार्ट कर सकते हैं और कौन-कौन से नस्ल के जो है आपको गोट जो है आपको अपने फार्म में रखने पड़ेंगे, उसका जो खाने का जो अरेंजमेंट है आपको किस प्रकार से करना पड़ता है, सीडिंग किस प्रकार से होगा, ये सारी चीज़ जो है मैं इस वीडियो में कवर करने वाला हूँ। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए और वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। तो चलिए सबसे पहले हम लोग इस Goat Farming के ऑनर से जो है बात करेंगे और समझेंगे कि कैसे आप Goat Farming का बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। हमारे साथ जो है इस Goat Farming के ऑनर जो है पंचानन महतो जी जो है जुड़ चुके हैं। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
आपको भी गोट फार्म में बहुत बहुत स्वागत है।
सर, आप जो है हमारे व्यूअर्स को जो है अपने बारे में बताइए कि आप इस बिज़नेस में कितने सालों से हैं और आपका एक्सपीरियंस क्या है इस बिज़नेस को लेकर।
मैंने पहला लॉकडाउन से ही, उसके पहले से हम इस व्यवसाय में उतरे हैं।
ठीक ठीक।
तो अभी तक कहने का मतलब नो लॉस नो गेन कुछ दिन था, लेकिन अभी जो है अब समझ में आ रहा है कि क्या क्या हमको करना पड़ेगा।
हम्म, हम्म।
तो पहले ये जो बकरियां हमारे ज़्यादातर है बरबरी का है और ब्लैक बंगाल है और दो चार ये सिरोही का है और खस्सी था वो सब तो निकाल दिए सब।
अच्छा अच्छा।
तो ये सब का जो है वही देखभाल करते हैं, लेकिन इसमें बहुत एक्टिव रहना होगा।
हम्म, हम्म। एक्टिव रहना।
इसमें हाँ, इसमें आपको एक्टिव रहना होगा। और आप सोचिए कि आज नहीं करेंगे कल करेंगे, इस तरह से नहीं होगा।
हम्म, हम्म।
उसको पूरा ध्यान देना होगा उसमें, और खाना समय समय पर एकदम उसका देना होगा।
अच्छा अच्छा।
इसमें दलहन, मोटा अनाज, खल्ली, हाँ, इसमें चोकर, ये सब का प्रॉपर मिक्सिंग बना करके आपको इस सबको देना होगा।
हम्म, हम्म। अभी के समय में अगर हम लोग देखें तो Goat Farming का जो बिज़नेस है इसका मार्केट कैसा है?
मार्केट तो बहुत ही अच्छा है। आप अगर उस तरह का ये सामान तैयार कर सकते हैं तो मार्केट बहुत अच्छा मिलेगा।
मार्केट अच्छा है।
मार्केट से ही नहीं है, लेकिन सामान सब आपका ठीक होना चाहिए।
जी जी। मतलब कि आपका जो ये नस्ल है जो Goat Farming है वो अच्छा होना चाहिए, तभी मार्केट जो है अच्छा पकड़ पाएगा इसमें।
हाँ हाँ, अच्छा पकड़ पाएगा। हाँ,
कोई बंदा अगर भी इस बिज़नेस को स्टार्ट करना चाहता है तो उसको इनिशियली कितना बकरी से स्टार्ट करना चाहिए?
उसको तो वही पंद्रह बीस से ज़्यादा नहीं, इसलिए कि अगर ज़्यादा रख लेगा तो संभाल नहीं पाएगा, और संभाल नहीं पाएगा तो उसको जो है नुकसान हो जाएगा।
अच्छा, नुकसान हो जाएगा।
तो उसका जब कम रहेगा तो उसका उसे इंक्रीज होने लगेगा तो अच्छा उसको आगे बढ़ेगा, और आगे बढ़ेगा तो उसका कहना मनोबल बढ़ेगा।
हाँ हाँ। जी जी।
हाँ, अब ज़्यादा रख लीजिएगा आप संभाल नहीं पाइएगा।
हम्म हम्म।
जैसे कोई बीमारी आ गया तो उसका तो कोई जानकारी नहीं है, तो उसका धीरे धीरे जो है जानकारी होने लगेगा।
हम्म हम्म। जानकारी नहीं है। हाँ हाँ।
हाँ
तो जैसे कि आप बोल रहे हैं इसमें बीमारी भी आती है, तो किस प्रकार की बीमारियाँ आती हैं? जैसे कि उसके लिए कोई टीकाकरण करवाना पड़ता है क्या?
हाँ, टीकाकरण तो एकदम ज़रूरी है।
अच्छा,
टीकाकरण देखिए, इसमें सबसे घातक होता है पीपीआर का।
पीपीआर का ना।
हाँ, तो P P R F M D, ये मुंह में जो घाव हो जाता है, और एक ई टी होता है जो चक्कर खा के गिर जाता है, ये तीनों का जो है टीका हालांकि बहुत सस्ता है, दो सौ रुपया का है, लेकिन लाना पड़ेगा, यहाँ मिलता नहीं, उसको मंगाना पड़ता है, तो उसमें सौ बकरियों का रहता है, तो जितना है बाकी भले बर्बाद हो जाएगा लेकिन आपको देना पड़ेगा।
जी जी। हम्म हम्म हम्म। हाँ हाँ। जी जी। हम्म हम्म। ये पूरे साल में एक बार देना पड़ता है।
हाँ, साल में पी पी आर तो तीन साल में देना पड़ता है, लेकिन ऐसे साल में भी देने से कोई नुकसान नहीं है।
जी जी। हम्म हम्म हम्म।
और ऐसे लिवर टॉनिक और कैल्शियम वगैरह ये सब समय समय पर आपको देना पड़ेगा।
अभी आप सुन रहे थे महतो सर को। महतो सर ने बताया कि Goat farming का अगर बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो सबसे पहले इनिशियल लेवल पे आप 15 से 20 बकरी से आप स्टार्ट कीजिए, क्योंकि अगर आप ज़्यादा बकरी को लेके Goat farming का बिजनेस स्टार्ट करेंगे तो कहीं ना कहीं यहाँ पे लॉस होने का चांसेस आपका बढ़ जाता है ज़्यादा। तो अगर आपको लॉस को कम करना है तो इनिशियल लेवल पे आप कम बकरी से इस बिज़नेस को स्टार्ट कीजिए। इसके अलावा सर ने ये भी बताया कि जब आप फार्मिंग करेंगे गोट का तो उस समय जो है बीमारी जो है एक सबसे बड़ा क्वेश्चन रहता है। तो बहुत सारे बकरी को बीमारी भी हो जाती है जिसके कारण आपको टीकाकरण करना पड़ता है। तो टीकाकरण में जो है सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट है वो पीपीआर है और एफएमडी है। इसके अलावा आपको कैल्शियम के बहुत सारे टॉनिक जो है उनको देने पड़ते हैं सारे बकरी को। अब जो है हम लोग समझेंगे सर से कि अगर आप Goat farming 15 या 20 बकरी से स्टार्ट करना चाहते हैं तो आपको कितना एरिया का रिक्वायरमेंट रहेगा। तो सर सबसे पहले बताइए क्या एरिया का रिक्वायरमेंट रहेगा?
देखिए, एरिया तो ऐसे तीन तीन बाई तीन करीब करीब एक बकरी को लगता है, और घूमने टहलने के लिए उसको कुछ देना ही पड़ेगा, तभी वो जो है चहलकदमी करेगा, तब स्वस्थ रहेगा।
अच्छा। हम्म हम्म। हाँ हाँ। जी जी।
और रहने के लिए वही बीस बाई बीस का ये आपका कमरा दीजिए, और उसमें पटीशन करके रखिए ताकि अच्छा रहेगा।
ठीक है। हाँ हाँ हाँ।
तो पटीशन में क्या होता है कि जो बकरी तो जो थोड़ा बरियार रहता है वो सब मारता है सबको, एक दूसरे को मारता है।
हम्म। हाँ हाँ। अच्छा, एक दूसरे को तो मतलब पार्टीशन करके रखना ज़रूरी है।
हाँ, पार्टीशन करके रखना पड़ता है।
हाँ, तो ऐसे अगर देखें तो पंद्रह या बीस बकरी रखेंगे तो कितना एरिया लग जाएगा हम लोग को टोटल?
और वही भी बीस तीस का रखिए तो काफ़ी है।
मतलब कि लमसम छः सौ स्क्वायर फीट एरिया रखना पड़ेगा। हाँ।
हाँ हाँ
और जैसे कि जो बकरी तो हम लोग रख लेते हैं उसको खाने का क्या व्यवस्था कैसे बनाया जाए उसका पूरा मतलब कि खाने का सिस्टम। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि सारे बकरी को चारा खाने के लिए यहाँ पे इस तरह से एक बनाया गया है। तो अगर आप भी अगर Goat farming करेंगे तो आपको भी इसी प्रकार से बनाना पड़ेगा। तो यहाँ पे एक चीज़ दिक्कत होता होगा कि बकरी इस पर चढ़ के बैठ भी जाता होगा,
हाँ, बैठ जाता है तो उसको भी सफाई करके उसको दिया जाता है। तो इसमें रोज़ जो है आपको हरा चारा बहुत ज़रूरी है, ये सबको हरा चारा एक बार दोपहर में हरा चारा देते हैं।
सफाई करके दिया जाता है ना। अच्छा, हरा चारा ज़रूरी है। ठीक है ठीक है।
उसके लिए देखिए उधर बागान भी है मेरे पास, हाँ, करीब करीब एक बीघा में घास लगाए हैं।
हम्म हम्म। अच्छा अच्छा, बकरी को तेज़ी से बढ़ने के लिए आप लोग क्या क्या इसको न्यूट्रिशन देते हैं, मतलब क्या क्या आप लोग देते हैं खाने में इनको?
तो खाने के लिए देखिए जो जीव को जो लगता है, जैसे प्रोटीन हुआ, कार्बोहाइड्रेट हुआ, विटामिन, मिनरल, ये सब का प्रॉपर मिक्सचर बना करके इन लोग को ये जो है कुट्टी वगैरह सब के साथ में दिया जाता है, जिसमें गेहूं या मक्का ये ये सब जो है ज़्यादा दिया जाता है।
हम्म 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 हम्म, जी जी। हम्म हम्म।
और दलहन वो वन फोर करके जिस हिसाब दिया जाता है, चोकर और खल्ली जो है, ये सबको मिला करके ये सबको देते हैं।
अच्छा। हम्म हम्म हम्म। हाँ हाँ। खली तो मैंने सुना ठंडा के दिन में अधिकतर दिया जाता है शायद।
हाँ, ठंडा के दिन में तो मस्ट है, लेकिन ऐसे आप दूसरा सीजन में भी दे सकते हैं, इससे कोई दिक्कत नहीं होता है, थोड़ा कम मात्रा करके।
मस्ट है ना। अच्छा। हम्म हम्म हम्म।
और अभी ठंडा के सीजन में अभी जो है थोड़ा तेल वगैरह भी पिलाया जाता है बकरी को, हाँ, ठंडा ना लगे उसको, सर, सर्दी वगैरह कम होगा उससे।
हम्म बकरी को ठंडा ना लगे उसके कारण। अच्छा अच्छा।
हाँ, लेकिन एक चीज़ हम भूल गए हैं बोलने के लिए, इस सब का जो है तीन तीन महीने में डीवार्मिंग जरूर कराना पड़ता है।
हम्म। डीवॉर्मिंग।
हाँ, तो डीवार्मिंग जो है उस समय पर एकदम कराना पड़ेगा, अन्यथा आप गोट फार्म नहीं चला सकिएगा।
ओके। डीवॉर्मिंग क्या होता है सर आप हमारे?
डीवार्मिंग होता है कि उसको पेट में कीड़ा हो जाता है, हाँ, जिसको आ, क्या वो केचुआ बोलता है, तो हाँ, कृमि हो जाता है, तो ये लोग का बहुत ज़्यादा होता है।
अच्छा, कीड़ा हो जाता है। ओके, कृमि जो हो जाता है पेट में। हाँ हाँ। ओके।
तो ये लोग को हर तीन महीना में ये लोग को डीवार्मिंग का वही जो मिलता है एल्बेंडाजोल और हाँ फेनबेंडाजोल, हाँ, वो सब खाली पेट में देना पड़ता है।
हम्म। जो हाँ हाँ, वो देना पड़ता है।
माने ये आपको एकदम देना ही पड़ेगा, इसके अलावा आप नहीं आपको कला पाइएगा।
हम्म हम्म हम्म।
ये जो गोट फार्म जो है ये एक तो कच्चा बिजनेस है जिसमें आपको बहुत ज़्यादा चुनौतियाँ हैं, और चुनौतियाँ चुनौतियाँ इसलिए है कि सब ये जानवर बहुत सेंसिटिव होता है, ये हर मौसम में ढलने के लिए थोड़ा उसको अंदर से जगाना पड़ता है।
हम्म ठीक है। जी। हाँ हाँ। जी जी।
तो इसके लिए जैसे ठंडा का दिन है तो ठंडा के दिन में तेल पिलाया जाता है और खल्ली ज़्यादा खिलाया जाता है।
हम्म हम्म। हम्म। ठीक है।
और डीवार्मिंग जो है हर समय समय पर, अब गर्मी हो चाहे बरसात हो, हर तीन महीने में आपको डीवार्मिंग करना ही होगा, अन्यथा हाँ
हम्म। बिना बिना डिवार्मिंग का मतलब कि वो नहीं चलेगा सही।
ना, बिना डीवार्मिंग नहीं हो जाएगा।
अच्छा।
उससे क्या होगा, पस्ता दस्त होने लगेगा, दस्त होते होते उसका जो है मैंने कहने का मतलब पूरा लॉस होने लगेगा, मैंने वो जो खाता है वो वो सो सब कीड़ा ही खा जाएगा उसका, तो उसका तो विकास होगा नहीं, धीरे धीरे एकदम पतली हो जाएगी उसको।
जी जी। लॉस होने लगेगा। हाँ हाँ हाँ। जी जी। नहीं होगा। हम्म हम्म।
तो इस तरह से आपको रहना पड़ेगा इसको।
तो अभी आप जो है महातो सर को सुन रहे थे, सर ने बताया कि Goat farming जब आप स्टार्ट करेंगे तो आपको बहुत सारे चैलेंजेस जो है आपको देखने को मिलेंगे, जैसे कि गर्मी, बरसात, ठंडा, ये तीनों जो है अलग अलग मौसम में जो है आपको अपने फार्म में जितने भी गॉट रहेंगे आपको उसको मेंटेन करना पड़ेगा। और हर एक बकरी को जो है तीन तीन महीने में जो है डिवॉर्मिंग करना पड़ेगा, उसके लिए उनको मेडिसिन खिलाया जाता है और आपको उसको मेडिसिन खिलाना पड़ेगा, नहीं तो फ्रेंड्स आपका जो Goat farming का जो बिजनेस है वो आपका लॉस में चले जाएगा। और इसके बाद मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि ये चारा खिलाने के लिए जो है बकरियों लोगों के लिए बनाया जाता है। तो यहाँ पे थोड़ा सा दिक्कत आती है, क्या दिक्कत आती है मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे जो आपको ये छोटा दिख रहा है तो इसमें कभी-कभी बकरी जो है चढ़ के बैठ भी जाता है और यहाँ पे देख रहे हैं कि बहुत सारे यहाँ पे पोटी भी कर दिए हैं। तो यहाँ पे इससे इससे आपको बचने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि यहाँ पे जो है आपको लोहा का एक रेलिंग लगा सकते हैं और जिसमें जो है बकरी सिर्फ अपना गर्दन सिर्फ घुसा सकता है, बाकी वो इस पर चढ़ के बैठेगा नहीं। तो यहाँ पर थोड़ा आप इंप्रूवमेंट कर सकते हैं। तो अगर आप Goat farming का बिजनेस पंद्रह या बीस बकरी से करना चाहते हैं तो आपको 600 स्क्वायर फीट का एरिया मिनिमम रिक्वायरमेंट है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे Goat farming जो है किया गया है, यहाँ पे भी जो एरिया है लमसम उतना ही है।
और आपको अपने Goat farming में कौन सा नस्ल का जो है गॉट रखना है, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो आपको डिमांड देखना है। इसके अलावा आप बर्बरी का जो है आप नस्ल रखेंगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा जो है हेल्पफुल होगा। तो अभी हमारे साथ जो है मिस्टर संतोष जी जुड़ चुके हैं, जो कि आपको पूरा नस्ल के बारे में आपको जानकारी देंगे और इसके साथ साथ बताएंगे कि इसमें किस प्रकार का ब्रीडर आपको रखना पड़ता है।
ये आपका नस्ल डिपेंड कर रहा है कि आपका एटमॉस्फेयर कैसा है, ठीक है। जैसे ये आपका सिरोही हो गया, ये राजस्थानी नस्ल है, तो राजस्थान का एटमॉस्फेयर आपका गर्म है, उसके लिए सूटेबल है, ठीक है। पर हम लोग के यहाँ पे कभी कभी टेम्परेचर चार डिग्री छः डिग्री हो जा रहा है, इस कंडीशन में इसको थोड़ा सर्वाइवल करना थोड़ा मुश्किल होता है। इसके लिए आपको इस तरह का रखना पड़ेगा। ये आपका हो गया बर्बरी, ठीक है, ये आपका बर्बरी हो गया। ये हम लोग के यहाँ पे झारखंड, बिहार, बंगाल में सूटेबल है, ये सह सकता है। और ये आपका स्टॉल फीड के साथ साथ ग्रेजिंग में भी काम देगा, मतलब दोनों में है आपका। इसको आप चरा के भी पाल सकते हैं और इसको आप स्टॉल फीड में घर में भी कुट्टी चोकर दे के पाल सकते हैं। और ये ब्लैक बंगाल हम लोग का झारखंड, बिहार, बंगाल का सबसे फेवरेट बकरी। यहाँ पे मैं एक बात और ऐड करना चाहता हूँ कि कोई भी नया फार्मर जो बकरी फार्म शुरू करना चाहता है, वो दस बकरी पे मिनिमम दस बकरी पे आपको एक ब्रीडर चाहिए। ब्रीडर आपको उसका खान पान अच्छा से करना होगा। जैसे कभी दस बकरी को संभालना थोड़ा मुश्किल काम होता है, ठीक है।
तो अभी मिस्टर संतोष जी बता रहे थे कि अगर आप 10 बकरी से स्टार्ट कर रहे हैं तो 10 बकरी पे एक जो है आपको ब्रीडर रखना पड़ेगा। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो आपको देखना है कि अपने गॉट फार्म में जो है आप कितने नंबर ऑफ जो है बकरी रख रहे हैं, तो इसके हिसाब से जो है आप ब्रीडर को सेलेक्ट कीजिए। तो अब हम लोग बात करने वाले हैं इन्वेस्टमेंट के बारे में कि आपको Goat farming का बिजनेस स्टार्ट करने के लिए टोटल इन्वेस्टमेंट कितना लगेगा। देखिए, इन्वेस्टमेंट जो है टोटली डिपेंड करेगा कि आप अपने Goat farming में किस नस्ल का बकरी रखना चाहते हैं। यहाँ पे तीन तरह के होते हैं, एक सिरोही है, बर्बरी है और ब्लैक बंगाल है। तो फ्रेंड्स, आप किस लोकेशन से बिलोंग करते हैं उसके हिसाब से जो है आपको अपने Goat farming में उसी नस्ल का आपको बकरी रखना पड़ेगा। तो मेरा पर्सनल ओपिनियन यही है कि अगर आप Goat farming स्टार्ट करना चाहते हैं तो आप बर्बरी नस्ल के बकरी आप रखिए, क्योंकि बर्बरी बकरी में जो है रोग प्रतिरोधक क्षमता ज़्यादा होता है और उसमें मेंटेनेंस भी काफ़ी कम लगता है। आप बर्बरी बकरी रखेंगे तो फ्रेंड्स आप उसको चरा के भी पाल सकते हैं। इसके अलावा आप घर में चोकर और कुट्टी खिलाकर भी आप उसको पाल सकते हैं। तो आप Goat farming स्टार्ट करना चाहते हैं तो कम से कम 10 बकरी से स्टार्ट कीजिए, जिसमें आपको 10 बकरी बर्बरी नस्ल के रखने पड़ेंगे और एक बकरा बर्बरी नस्ल का रखना पड़ेगा। तो 10 बकरी पे एक बकरा यहाँ पे क्लियर है आप लोग को। तो सबसे पहले आप गॉट को अपने फार्म में रखने के लिए आपको शेड और पार्टीशन तैयार करना पड़ेगा। यानी फ्रेंड्स, यहाँ पे आप Goat farming का बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो पहले आपको अपना फार्म तैयार करना पड़ेगा। तो आप पिक्चर में देख सकते हैं जिस तरह से फार्म तैयार किया गया आप इस तरह से भी तैयार कर सकते हैं। इसके अलावा जो है आपको पार्टीशन करना पड़ेगा। अगर आप पार्टीशन करके हर एक बकरी के लिए नहीं रखेंगे तो फ्रेंड्स एक बकरी दूसरे बकरी से लड़ भी जाता है, तो उस समय जो है आपका दिक्कत हो जाएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले आप अपने फार्म को तैयार कीजिए।
तो वहाँ पे कुछ सेट आपको कंस्ट्रक्शन करने पड़ेंगे। इसके अलावा चारा खाने के लिए वहाँ पे उनका नाद बनाना पड़ेगा, तो नाद में भी जो है आपका अलग से खर्चा हो जाता है। तो सबसे पहला यहाँ पे जो इन्वेस्टमेंट है आपको फार्म डेवलप करने के लिए आएगा, तो यहाँ पे आप 20 से पच्चीस हज़ार तक जो है आप कंसिडर करके चल सकते हैं। इसके बाद जो दूसरा इन्वेस्टमेंट है आपको 10 बकरी बर्बरी नस्ल के परचेस करने पड़ेंगे। तो अगर आप बर्बरी नस्ल के पूरा डेवलप वाला बकरी लेके आते हैं तो फ्रेंड्स आपको एक बकरी का प्राइस जो है आपको दस हज़ार रुपये पड़ जाता है। तो इसके हिसाब से जो है आपका दस बकरी का एक लाख रुपये आपको पड़ेगा। इसके बाद आपको एक बर्बरी नस्ल का बकरा भी रखना पड़ेगा, तो एक बकरी को परचेस करने के लिए आपको पंद्रह हज़ार रुपये का खर्चा है। तो यहाँ पे जो टोटल है आपका ग्यारह हो गया, दस बकरी और एक बकरा हो गया। तो इसके पीछे जो है आपको एक लाख पंद्रह हज़ार रुपये इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। इसके बाद जो आपका तीसरा इन्वेस्टमेंट है आपको एज ए वर्किंग कैपिटल आपका यहाँ पे लगने वाला है। वर्किंग कैपिटल की बात करें तो आपके पास में पचास हज़ार रुपया होना चाहिए। इस वर्किंग कैपिटल में बहुत सारे एक्सपेंसेस इंक्लूड है, जैसे कि बहुत सारे मेडिसिन खर्च भी आएंगे और जितने भी बकरी आप रखेंगे उनका मेंटेनेंस खर्च भी जो है इसमें इंक्लूड है। यहाँ पे वर्किंग कैपिटल क्यों जरूरी है ये सबसे पहले आप जान लेते हैं। देखिए, जो भी आप बकरी लेके आएंगे वो आपको तुरंत पैसा नहीं देने वाला है, क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पे आपको थोड़ा टाइम देना पड़ेगा बकरी को पीछे, उसको डेवलप करना पड़ेगा। मैं आपको बता दूं कि बर्बरी नस्ल के जो बकरी होते हैं वो एक बार में दो बच्चे देते हैं और पूरे साल भर में दो बार वो बच्चे देंगे। तो यहाँ पे अगर हम लोग दस बकरी रख रहे हैं तो हम लोग यहाँ पे एक्सपेक्ट कर सकते हैं तो एक बकरी पूरे साल भर में चार बच्चा देगा। तो इसके हिसाब से जो टोटल बच्चे हैं कितने हो जाएंगे, चालीस बच्चे हो जाएंगे। तो यहाँ पे अगर आप सही तरीके से सारे बच्चे को अगर केयर कर पाएँ तभी फ्रेंड्स जो है आपका चालीस बच्चा जो है पूरा सेफ रहेगा। इसके अलावा जो चालीस बच्चे रहेंगे उसमें से बहुत सारे बकरी भी हो सकते हैं। तो यहाँ पे हम लोग जो है तीस बच्चे कंसीडर करके चल रहे थे, यानी कि पूरे साल में जो है यहाँ पे तीस बच्चे जो है आपके बकरियां देंगे। तो यहाँ पे बर्बरी नस्ल के जो बच्चे होंगे वो पूरे साल भर में पंद्रह के जी के हो जाते हैं। तो अगर आप तीस बच्चे को पूरे साल भर में बेचते हैं तो फ्रेंड्स आप कितना कमा सकते हैं वो आप पे डिपेंड करेगा, क्योंकि फ्रेंड्स आपकी लोकेशन में क्या प्राइस चल रहा है वो आप ही को पता होगा। तो हम लोग मिस्टर संतोष जी से जानेंगे कि अगर आप झारखंड बिहार से बिलोंग करते हैं तो आप जो है कितना कमा सकते हैं Goat Farming Business से। तो इससे पहले हम लोग यहाँ पे पूरा देख लेते हैं कि आपका टोटल इन्वेस्टमेंट कितना लगने वाला है। फ्रेंड्स यहाँ पे टोटल इन्वेस्टमेंट जो है आपका एक लाख पैंसठ हज़ार रुपये जो है आपका टोटल इन्वेस्टमेंट यहाँ पे आने वाला है। तो फ्रेंड्स ये जो इन्वेस्टमेंट है आपका फिक्स इन्वेस्टमेंट है। इसके बाद जो आपका अलग से मेंटेनेंस में जो खर्च होगा वो आपका अलग से लगेगा ही लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोगों को क्वेश्चन हो सकता है कि क्या सर हम लोग Goat Farming loan लेके स्टार्ट कर सकते हैं कि नहीं, या गवर्नमेंट की तरफ से कोई स्कीम निकाला गया है कि नहीं गोट फार्मिंग करने के लिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मेरा आंसर है यस, Goat Farming के लिए गवर्नमेंट की तरफ से जो है अलग अलग स्कीम निकाले गए हैं। आप अगर लोन लेके इस बिजनेस को स्टार्ट करना चाहते हैं तो मैं बता दूं कि अंबेडकर विशेष रोजगार योजना के अंतर्गत जो है आप bakri palan के लिए जो है आप लोन ले सकते हैं। तो यहाँ पे हर एक कैटेगरी के लिए अलग अलग फ़ायदे हैं। अगर आप एस सी एस टी से बिलोंग करते हैं तो उसके लिए अलग से फ़ायदा है। अगर आप ओ बी सी या जनरल से बिलोंग करते हैं तो फ्रेंड्स उसमें जो है आपको अलग से अमाउंट मिलता है और इस पर सब्सिडी भी दिया जाता है। कितना सब्सिडी मिलेगा वो फ्रेंड्स हम लोग किसी दूसरे वीडियो में जानेंगे। तो अगर आप लोगों को इस योजना के अंतर्गत अगर सेपरेट वीडियो चाहिए तो फ्रेंड्स वीडियो को कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कीजिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पे अब जो है हम लोग मिस्टर संतोष जी से बात करने वाले हैं और जानेंगे कि अगर आप Goat Farming का बिजनेस स्टार्ट करते हैं तो आप Goat Farming से पूरे साल भर में आप कितना कमा सकते हैं। सर अब बताइए कि अगर कोई Goat Farming स्टार्ट करता है दस बकरी से तो महीने का कितना मेंटेनेंस खर्च आएगा ये Goat Farming करने के लिए?
दस बकरी से स्टार्ट करता है तो आपको पर डे पर बकरी आपको दस से बीस रुपया। तो मान लीजिए कि आपका अगर दस बकरी है तो पर डे आपको बीस रुपया के तौर पे आपको दो सौ रुपया खर्चा हो जाएगा।
हम्म हम्म।
ठीक है, इसी तरह से आप मंथली आप उसको ऐड कर सकते हैं।
मतलब छः हज़ार बोल रहे हैं मंथली का हो सका है ना?
हाँ छः हज़ार हाँ छः हज़ार आपको मिनिमम पड़ जाएगा।
अच्छा अच्छा, ठीक है।
हाँ जिसमें आपको बिजली बिल, आपको लेबर खर्चा, उसका खाने पीने का सारा चीज़ आपका आ जाएगा।
हम्म हम्म। हम्म
पानी का, भोजन, कुट्टी, चोकर, बिजली, शेड, सारा चीज़।
सर जैसे आपने बताया कि महीने भर में अगर आप दस बकरी रखते हैं तो उसका मेंटेनेंस खर्चा जो छः हज़ार रुपये आ रहा है, तो इस बिज़नेस से लोग कितना कमा सकते हैं? अगर वो दस बकरी से स्टार्ट करते हैं तो अगर Goat farming में इस बिज़नेस में क्या आउटपुट मिलेगा उन लोगों को?
देखिए सर, आप दस बकरी से स्टार्ट कर रहे हैं तो आपको छः महीने के बाद आपको रिजल्ट दिखेगा।
हम्म हम्म।
ठीक है, हाँ छः महीने के बाद रिजल्ट दिखेगा, क्योंकि छः महीना तो उसको बच्चा देने में लगेगा, फिर बच्चा बड़ा होगा, ठीक है, उसके बाद ही आप सेल करेंगे।
छः महीने के बाद रिजल्ट दिखेगा। हम्म। हम्म हम्म। जी जी।
तो छः महीना से आपको साल भर पड़ जाएगा।
हम्म हम्म।
हाँ लेकिन एक बकरी आपको ईयरली बीस से तीस हज़ार रुपये इनकम देगी।
एक बकरी?
हाँ एक बकरी आपको ईयरली बीस से तीस हज़ार रुपया, मिनिमम बीस हज़ार रुपया मानिए, और मैक्सिमम भी आपको पचास हज़ार भी जा सकता है।
हम्म हम्म। मैक्सिमम पचास हज़ार भी जा सकता है।
हाँ पर मिनिमम आप मान लीजिए कि आपको बीस हज़ार रुपया इनकम देगी।
चलिए हम लोग पच्चीस हज़ार एवरेज लेके चलते हैं, है ना?
हाँ पच्चीस हज़ार एवरेज।
साल का अगर पच्चीस हज़ार एक बकरी देता है, दस तो ढाई लाख का देगा।
हाँ हाँ दस बकरी आपको ढाई लाख आराम से देगी।
ओके, तो इसके हिसाब से आप समझ सकते हैं कि आप इनिशियल लेवल पे कितने नंबर ऑफ बकरी से जो है आप Goat farming स्टार्ट करना चाहते हैं। आप देख रहे हैं यहाँ पे सर ने खुद बताया, इनका खुद का फार्मिंग है और ये इनका जो है अभी इन्होंने आप लोगों ने तो पंद्रह बीस बकरी से स्टार्ट किया था ना यहाँ पे।
हाँ पंद्रह बीस से।
अगर आप दस बकरी से स्टार्ट करते हैं तो आप सालाना जो है ढाई लाख रुपए जो है आप अर्न कर सकते हैं, क्योंकि एक बकरी जो है आपको पूरे साल में जो है बीस हज़ार मिनिमम दे के जाएगी। बट यहाँ पे मैं एवरेज जो है पच्चीस हज़ार कंसिडर करके चल रहा हूँ। फ्रेंड्स अगर आप भी Goat farming का बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो सबसे पहले जो है आप लोग हमसे कांटेक्ट कीजिए, डेफिनेटली आपको हमारी तरफ से जो है अच्छी कंसल्टेंसी प्रोवाइड की जाएगी। और बता दूँ कि आप लोग सोच रहे होंगे कि अगर मैं Goat farming स्टार्ट करूँगा, मैं बहुत ज़्यादा बकरी लेके आऊँगा और Goat farming बहुत अच्छे तरीके से स्टार्ट करूँगा, तो फ्रेंड्स ये आप लोगों की कहीं ना कहीं बेवकूफ़ी होगी। आपको इनिशियल लेवल पे कम बकरी से स्टार्ट करना चाहिए, क्योंकि आपको सबसे पहले जानकारी होनी चाहिए कि अगर आप Goat farming करेंगे तो क्या क्या चैलेंजेस आपको फेस करने पड़ेंगे। जब आपको चैलेंजेस पता हो जाएंगे तो डेफिनेटली जो है आप नंबर ऑफ बकरी जो है आप बाद में बढ़ा सकते हैं। देखिए Goat farming का बिजनेस एक ऐसा बिजनेस है जहाँ पे आपको कस्टमर की कमी नहीं रहने वाली। कस्टमर जो है आपके पास में ऑटोमेटिक चल के आएंगे बकरी लेने के लिए। तो इस बिज़नेस की यही खासियत है कि आपको कस्टमर नहीं ढूंढना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे उम्मीद करता हूँ कि आपको पूरी जानकारी जो है मैं आपको Goat farming के बारे में दे सका। और यहाँ पे मैं महतो सर का धन्यवाद देना चाहता हूँ। सर आपको बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने हमारे व्यूअर्स को पूरा जानकारी दिया कि Goat farming का बिजनेस कैसे स्टार्ट कर सकते हैं।
आपका भी धन्यवाद।
और अगर आप लोगों में से कोई भी लोग Goat farming का बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं और कोई भी क्वेश्चन हो तो मुझे इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कीजिए। और अगर आप लोग स्पेशल ट्रेनिंग भी लेना चाहते हैं कि Goat farming का बिजनेस कैसे करें तो फ्रेंड्स इसके लिए भी आप लोग हमसे संपर्क कर सकते हैं।
मैं फिर से बता दे रहा हूँ आपको स्क्रीन।
कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। बस आज के लिए इतना ही इस वीडियो में। धन्यवाद, जय हिंद।